सावधान जाकते रहो राद भर सोना नहीं है आदम खोर भीडिया अभी जिन्दा है वो कभी भी आ सकता है यूपी के बहराईश के 35 गावों में यही आवाज सुनाई देती है गाववाले रात भर लाठी डंडों के साथ उस खुंकार भीडिये के खौफ के साए में जी रहे हैं दिन में तो थोड़ा सुकून मिल जाता है लेकिन रात होते ही भीडियों का डर सताने लगता है तरीब दो महिने से भीडियों की तलाश की जा रही है लेकिन अभी तक केवल चार भीडिये ही पकड़ में आए हैं जो खुंकार भीडिये आज कल चर्चा में हैं आखर वो आदम खोर क्यों हो गए आखर क्या वज़ा है कि भीडिया इंसानी खून के प्यासे हो गए वैसे तो तक पाला नहीं जा सका देखने में तो यह कुट्टे की तरह लगता है लेकिन इसकी मुस्तैदी ऐसी होती है कि दूसरे जानवर भी इससे खौफ खाते हैं कहा जाता ही कि आज तक भेडिये के गले में पट्टा नहीं पहनाया जा सका अगर समझा जाए तो भेडिया कुट्ट करना पसंद करते हैं इनकी टोली का कोई भी चलोती इनकी टोली को नहीं दे सकता भेडिया जतना चाला होता है उतना ही फूर्तिला भी होता है कहते हैं कि अगर भेडिये के दांत में खून लग जाता है तो वो पूरे इलाके को तबाह कर देता है भेडियों के शिकार करने क बेडियों के लिए हमले करने के लिए रात का वक्त माकूल होता है वो हमले के लिए रात होने का इंतजार करता है शिकार करने के लिए इनके लिए रात बारा से सुबद चार बजे का समझ सबसे माकूल होता है क्योंकि जब लोग गहरी नीनमस होते हैं तब वो शिकार के तयारी करता है हमले से पहले भेडिये इलाके की रेकी करते हैं भेडिये जुन में हमला करना पसंद करते हैं इसके लिए वो पहले काफी देर तक इलिजदार करते हैं वो घात लगाकर अपने शिकार की टाक में रहते हैं और मौका मिलते ही तूट पड़ते हैं भेडिया हमला करने के बाद तुरंट फरार भी हो जाता है अब सवाल यह है कि आखिर भेडिये इंसानों के लिए कितने खतरनाख हैं तो रिसर्च में यह बाया गया है कि यूरोप और उत्तरी अमारिका में इंसानों को भेडियों से कम खतरा होता है भेडियों द्वारा इंसानों पर हमले करने के मामले कम ही दिखाई देते हैं ऐसा इसलिए कि भेडिये इंसानों से ज़्यादा डगते हैं जितना ही आप उनसे दूर होना चाहते हैं, उतना ही वो भी दूर होने की कोशिश करते हैं, वो मनुश्यों को देखकर भाग जाते हैं, लेकिन कई बार ऐसे हालात बन जाते हैं, कि भेडिया और इंसान आमने सामने आ जाते हैं, लेकिन जब भेडिया इंसानों के आती हो जात तब उनसे नहीं जब उन्हें इंसानी खुन का स्वाद लग जाता है तो वह ज्यादा खुंखार हो जाते हैं बेडिये शिकार से पहले एक अजीब तरीके से चिला कर अपने साथियों को आगा भी करते हैं और भीडिये के आवास दूसरे जानवरों से बिलकुल अलग होती है वो शिकार से पहले अपने साथियों को चिला कर इशारा करते हैं बेडिये शिकार के दोरान जुन को एक साथ रखने के लिए भी चीखते हैं शिकार को देखने के बाद चीखना एक तरह से भीडियों का संक की लगती है लेकिन ऐसा नहीं हर बेडिये की अपनी अलग-अलग आवाज होती है जिससे वो ये पता लगाते हैं कि उनके जुन में कितने जानवर हैं जुन में बेडिये एक दूसरे को उनकी चीखों से पहचान सकते हैं अब सवाल आता है कि आखिर बेडिये अपनी भूख म जिटानी के लिए जंगली, सूर, खरगोश, मचली इन सब को शिकार बनाते हैं क्योंकि भेडिये जुन्ड में शिकार करते हैं इसलिए वो बड़ी जानवरों पर शिकार भी आफसानी से कर सकते हैं लेकिन भेडिये अक्सर छोटे और कमजोर जानवरों का शिकार करना पसं बाल करते हैं भेडिया तेस्तरार और फूर्तिला जानवरों हता है, इसलिए वो जल्दी पकड में रही आता और भेडिया और सियार ऐसे जानवर होते हैं जो की नदी के किनारे रहते हैं और वो जंगल में शिकार करके अपना घरते हैं बेडिया छातीस मेल की पूर्ती से भाग भी सकता है और तीन प्रजातिया हैं इसकी नगभग चालिस प्रजातिया हैं ऐसा अनुमान है कि दुनिया में दो लाग से धाई लाग भेडिये हैं उत्तरी अमेरिका यूरॉप एशिया के कुछ हिस्सों में भेडियों की बड़ी आबादी ज्यादा तर प सब्सक्राइब की निजार तक भेडिये हैं बेडियों के मुह में करीब 42 दात होते हैं तो यह सारी जानकारिया है जो बेडिये के बारे में आजकल लोग बहुत जाना चाहरे हैं चुकि आतंक जो मचा हुआ है और खौफ में भी लोग हैं देखने वाली बात होगी कि जो ब जाता है और खौफ में गर अजकल प्रहे हैं तो यह सोगाँ हूआ हैं देखने और कि लोग हैं प्राइब देखने जारी जाइब के लिए अजकल एमेश। एान चाहरे हैं जारी जारे हैं एमें बारे हैं?